आदर्निये रकेश पाल जी समाजिक एबं नेतिक मूलियों के उत्थान के लिए सदेव तक पर रहते हैं आदर्निये रकेश पाल जी की भूम का समाजिक उन्नती में पेड़ना चोत है ऐसी पेड़ना मूर्ती लोकमाता अहिल्यावाई की गाथा आप सभी के समक्ष आला की धन पर रस्तुत है सिरिगने से को समरन करके माई सार दा ध्यान लगाए राग राग ने सार दा मया अपनी रक्यों क्रपा बना देओ भूमी है देश हमारा जिसमें बड़ बड़ वीर कहां सीता साब तिरी दुर्गामा यहां लिया या वितार रचा रानी दुर्गाबती को देखो जीवन है आदर से बता है ऐसी वीर लोकमाता के संजो आज रही गुणगा जिनकी ख्याती देशन देशन कोने कोने फेली जाए सन सत्रा सो पच्च से सवी जिनका जन में हुआ बतलाई सन सत्रा सो पच्च से सवी सन सत्रा सो पच्च से स्वी जिनका जन में हुआ बतलाई चंदी जिला उरंगा बाद में आपका जन में स्थान कहाई मान पजी सिंदेप तयापके माता सुसीला देवी कहाई सरल सहजे रहे दोनों ही धार में कुप्रवत्ति के बतलाई माता और पिता दोनों का अहिल्या करियन सरले जाए पढ़ने का तब चलन नहीं था ना ही विद्या लाए के हिला लेकिन पिता मान को जीने पढ़ना लिखना दिया सिखाए मा के साथ सभी कारियों में सदा अहिल्या हाथ बटाए सिख्छा ग्रह करने की ललक थी फीसत संग में रुची बताए सिख्छा ग्रह करने की ललक थी सिख्छा ग्रह करने की ललक थी फीसत संग में रुची बताए धीरे धीरे बढ़ती आयूं हर दिन वह मंदिर को जाए गाओं में छोटा साथा मंदिर भोले बाबा का बत लाए नेमत रूप से उस मंदिर में अहिल्या यार्ती करने जाए सभी गाओं बालों को सामिल और सभी आत्री जो आए मन मोहक बाड़ी थी नकी सुन्दर आरती रही थी गाओं भोले बाबा की परक्रमा पूरी करके घर को जाए सेना पटिमल हार दाओं जी जब पूना को रही थे जाए मंदिर में रुक गई थे देखो अपने मंत्रियों के संग्याए मंदिर में रुक गई थे देखो मंदिर में रुक गई थे देखो अपने मंत्रियों के संग्याए यहां की बाते यही रहने दो अब आगे की बात सुनाए सत्रवी सदी में अपना भारते कई राजों में बटा बताए बाजी राओं बेस बजी देखो था में बाग दोर बत लाए रही है भारत मा के गोरव छत्र पती थे जो के हिलाए मराथा था समराज आपका जग गोडगान सदा ही गाए सिरी सवाजी महाराज जी हिंदू हित समराथ कहाँ जिनके सेना पत बाजी राओं जी मराथा राज समहा ले आए मलहार राओ से प्रे में बहुत था बाजी राओं जी को बत लाए मलहार राओ से प्रे में बहुत था मलहार राओ से प्रेम बहुत था बाजी राओ जी को बतलाए होलकर राज इस था पित की ना मलहार राओ जी ने बतला इनके पूरवज मूल रूप से मराथा में से पाल के हिलाए पूना के नजदी के गाओं एके जिसका नाम होल कहला इसी गाओं के रहे निवासी इसी लिए होल कर कहला राम नौमी को बालक जन्म मलहार राओ नाम कहला जिनके पिता खंडो जी राओं है माता नाम जिवाई कहा ए खंडो जी का निधन हुआ जग कया बड़ा ही संकट्या इसके बाद मामा के घर पर मा जिवाई पहुची जा इसके बाद मामा के घर पर इसके बाद मामा के घर पर मा जिवाई पहुची है जाय और वही पर पालन को सन्म मलहार राओ का हुआ बताई बड़े परकमी बीर हुए फिर समय बिवाई का पहुचाया आए गोत्मबाई सक बिवाई हुआ और सदा ही आंगे बढ़ते जाए अपने परकम के पल पर ही हिर्दै पेसवा के भाजाए पहले नायक मन सब धारोर परगन अधीस बन गई आए बाद में सूबेदार बन गई मलहार राब जी जो के लाए अब आंगे की बात सुनाते पंचो सुन लो ध्यान लगाया हिल्या बाई के गाउस हो कर मलहार राब पूना को जाए अहिल्या बाई के गाउस हो कर मलहार राब पूना को जाए शिव मंदिर में देखी अहिल्या की सुन्दर सी छबी बता एक तक ने हारा है मलहार में मुक पर थी मुसका ने बताया हिल्या बाई के चेहरे पर असाधा रणे तेज दिखाय बुद्धी ज्यान के सचे परखी बीर मलहार राउ के हिलाय जरा देर ना करी उन्होंने ओर तुरंत ही पता लगाए किसकी ऐस सुन्दर सी विटिया पता हमें दीजेश बत लाए हिल्या बाई के घर पर पहुँचे और सैना ने कहा सुनाए मलहार राउ जी आये हैं द्वारे जिनका होल कर राज कहाै मलहार राउ जी आये हैं द्वारे मलहार राओ जी आये है द्वारे जिनका होल कर राज कहाई अहिल्या भाई के पिता पास तब मलहार राओ जी पहुचे जाए हाल बताया उन्होंने सारा मन को जी से कहा सुनाई बेटा है ये वराज हमारा खंडे राओ है नामे बताँ दीरे पेसे वाका में से बक पास आपके पहुचाया जब यह बात सुनी है देखो मन को जी सिंदे के हिलाई अहिल्या भाई के पिताया पहें आप गए मन में हरसाए बहुत ही चर्चा सुनी बीरों की संका किसी बात की नाए परम सभाग हमारा होगा अहिल्या याप की बहु कहाए परम सभाग हमारा होगा परम सभाग हमारा होगा अहिल्या याप की बहु कहाए सन सत्रा सो पेतिस में फिर इनका हुआ बिवाह बता छोटे से गाउं की कि सोरी अहिल्या बाई जो कहला होल कर राज की पुत्रे बधू बन अपने राज में पहुची जा दिन दूनी और रात चोगनी तरक की राज की होती जा एसे अतिसुव कदम अहिल्या रानी बन कर यहाँ परिया भरापूरा परिवार यापिका सैयुक्त एक परिवार कहा आपने अपनी बिनम्रता से सबके दिल जीते बदला साथ ससुर का ध्यान रखे वहे अपने सब करत अपने भाई साथ ससुर का ध्यान रखे वहे साथ ससुर का ध्यान रखे वहे अपने सब करत अपने भाई घर के सब ही कारियों को वहे सदा लगन से करती जा यहां पती विराज बहुत ही हटी सभाओ के जो कहला राजिकार में रुची नहीं थी नहीं कोई भी कार करा प्रेम त्याग से अहिल ल्या के हिर्द पर वर्तन हो जाए राजियों के कारियों में भी अब खंडे राओ की रुची कहा जब यह देखा मलहार रावन मन में बहुत कुसी हो जाए समसत्रा सो पेतालिस में पुत्रे का जन में हुआ पतलाए माले राओ नाम रखा बेटे का सुन्दर जीवन रहे बिताए माले राओ नाम रखा बेटे का माले राओ नाम रखा बेटे का सुन्दर जीवन रहे बिताए सन्सक्त्रा तो अड़तालिस में बेटी का हुआ जन में बताए मुक्ता नाम रखा बितिया का अब आंगे की बात सुनाए अपने ससुर मलहारे राव से युद्ध कला भी सी किया राजनीती के दाओ पर भी अहिल्या बाई समझी जाए एक कुसल सिस्या की भाति युद्ध छेत्र में भी है जाए कभी घोड़े पर सबार हो कर यात्रावे मन को रही है जाए सेना का भी खुसल संचाला ले करिया हिल्या ने बत लाइ यहां कुसल ओ धाकी भाति उनके पती भी साथ निभाई यहां कुसलियो धाकी भाती यहां कुसलियो धाकी भाती उनके पती भी साथ निभाई एक बारी की बात बताते बक्त हुआ पे पिरीत बताई अहिल्यावाई के पति ये भी राज जो राजा खंड ये राव कहाई उत्तर भारत के राजों से चौथा कर बसूलने जहाई लेकिन राजा सूरज मलने साप किया इन कार बताई हम तो जरा भी कर नहीं देंगे चाहे योधा भले हो जाए सूरज मलने करी घोसणा मराठा से अब युद्ध हो जाए मराठा भी पीछे नहीं हटते खंड राव कह दिये बताई राज भरत पुरकुम्बेरी गढ़े गेरे उन्हों ने लिया बताई राज भरत पुरकुम्बेरी गढ़े राज भरत पुरकुम्बेरी गढ़े ने लिया उन्हों ने बताई राज भरत पुरकुम्बेरी गढ़े ने लिया मेदान से पीछे हट जाए चोब समर सत्रा सो चोहत्तर काला दे बस गया है आए अपनी सेना का संचालन खंडे राब जी करते जाए घात लगाए बैथे सत्रू गोली अफीकी ने बौचार गोली लगी है जब राजा को चहु ओर हुई हाहाकार खंडे राब गिरे घोडे से मानो उजड़ गया संसार खबर मिली राज परे देखो आया संकट बिसम अपार खबर मिली है राज में देखो हबर मिली है राज में देखो आया संकट बिसम अपार पता चला मलहार राव को फूट फूट रो रहे बता यहां यहिल्या भाई जिनका हाल रहा कुछ कहा न जाए आचेत हो गई अहिल्या देखो सब की दसाब गड़ गई आया मलहार राव जिल्ये जब देखा अहिल्या को हे नजर उठाए पुत्र सोक को भूल गई तब पुत्र बधू को देखे न पाए अहिल्या का जीवन तो एसा जैसे अंधिकार चा जाए सती प्रथा थी उसी समय पर अहिल्या सती होने को जा लेकिन ससुर्पता के जैसे अपनी बात कही समझाए लेकिन ससुर्पता के जैसे लेकिन ससुर्पता के जैसे अपनी बात कही समझाए अगर सती जो तुम हो गई तो यहाँ पर हम भी जीना पाई वा पुत्र तो चला गया अब साथ साथ सिस्या भी जाए अगर कही हो जाए ये सा राज को कोन समहा ले आए अगर रहोगी अहिल्या जीवते अपने मन को लुग मना देखो एक या चक्टी भाती मलहार राव जी रोते जाँ जिन के सामने दुस्मन सारे भागते अपनी जान चुडाए पहली कडी में बस तिना ही अब बस यहीं बेराम हो जाए बाकी कहानी अगले भाग में सब को संजो बगेले सुनाए बाकी कहानी अगले भाग में